Hello friends, happy new year सबसे पहले, क्योंकि नया साल की शुरुआत हो चुकी है और इसी के साथ हमने अपने चैनल पर एक नया कॉन्सेप्ट और एक नया रिजोल्यूशन बनाया अपने न्यू ईयर रिजोल्यूशन। तो इसमें हम करने वाले हैं हंड्रेड डेज़ हंड्रेड व्लॉग्स का चैलेंज। तो आज के सबसे पहले व्लॉग में हम करके दिखाने वाले हैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग, जो कि है bluarmor C30। वैसे काफ़ी रिव्यूज़ अभी आपने इसके देख चुके होंगे, तो इस वीडियो में हम भी एक क्विक रिव्यू करेंगे। इसके जो फीचर्स हैं वो हम अपने इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। bluarmor C30, जो कि कहा जा रहा है कि एक काफ़ी यूज़फुल और फीचर्स वाला इंटरकॉम है। मार्केट में जो अदर इंटरकॉम्स आते हैं इन फीचर्स के साथ, जैसे फीचर्स इसमें हैं, अगर आप उनके प्राइस की बात करेंगे तो वो थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड के बजट में अवेलेबल होते हैं। और वहीं ब्लू आर्मर का जो ये C30 Bluetooth intercom है, इसका सबसे बड़ा यूएसपी इसका प्राइस है, और क्योंकि ये Made in India है तो इसका प्राइस जो है वो आपको सिर्फ टेन थाउजेंड नाइन नाइन नाइन, मतलब मीन्स आपको ऑलमोस्ट इलेवन थाउजेंड रुपीज़ में ये same thirty two forty thousand वाले फीचर्स आपको प्रोवाइड करेगा। तो वो अब टाइम वेस्ट ना करते हुए करते हैं जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग। सो नाउ जो सबसे पहले आप अगर देख सकते हैं कि जो ये पूरा पैक होता है ये एक लैमिनेटेड सील्ड पैक है, और यहाँ आपको इसके एक साइड पर, जो कि फ्रंट से अगर हम देखें तो राइट साइड पर यहाँ आपको इसका एमआरपी दिख जाता है, ब्रांड और मॉडल नंबर आपको यहीं पर देखने को मिल जाता है, और साथ ही आपको यहाँ इनका व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाता है। अगर आपको कोई सपोर्ट किसी की ज़रूरत है तो आप यहाँ इंस्टेंट सपोर्ट के लिए इन्हें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। बाकी प्राइसिंग अभी आप देख सकते हैं टेन थाउजेंड ट्रिपल नाइन है, जो कि सबसे चैलेंजिंग है इंडिया में इसका, जिसकी वजह से ये पूरे, अ, मार्केट में कंपटीशन देने वाला है। जो बॉक्स है वो एक मैट डिज़ाइन का बॉक्स है और बीच में एक लैमिनेटेड ग्लॉसी लुक दिया गया है, जैसा कि आपका bluarmor C30 intercom का डिवाइस आपका दिखता है। और यहाँ आपको ब्लू आर्मर का लोगो मिल जाता है। फिर यहाँ फ्रंट में ही आपको कुछ फीचर्स यहाँ मेंशन्ड है दैट ये वाटरप्रूफ है और वाटर रेजिस्टेंट नहीं है, वाटरप्रूफ है, I P sixty seven. इसमें राइट ग्रिड टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलती है, जो कि आपकी जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी होती है उससे अपर क्वालिटी होती है। ये मैश इंटरकॉम, इसमें ज़्यादा एच डी साउंड आपको सुनने को मिलता है। ब्लूटूथ 5.1 है एंड इसमें जो साउंड है, स्पीकर्स हैं, वो जे बी एल के स्पीकर्स आपको मिलते हैं। फिर यहाँ पर आप बैक साइड पर अगर देखेंगे तो बैक साइड पर आपको सबसे पहले हाईलाइटिंग में दिख जाता है अलग से वाइट कलर में सीरियल नंबर आपके डिवाइस का, बैच नंबर दिख जाता है और मॉडल आपको यहाँ दिख जाता है। साथ ही आपको यहाँ रिवर्स में इसके जो बैक साइड पर आप देखेंगे तो इसके सारे फीचर्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। World class audio with rugged design, that is signature sound by J B L, all waterproof और वेदर प्रूफ है। देन मोबाइल टावर इंटरफेरेंस भी इसमें नहीं होता है, उससे प्रोटेक्शन है। मीन्स जब आप ड्राइव करते टाइम अगर किसी मोबाइल टावर को क्रॉस करते हैं तो इसमें उसकी फ्लक्चुएशन नेटवर्क की नहीं आएगी। देन इसमें आपको फाइव बटन्स का इंटरफेस मिल जाता है, अडेप्टिव विंड नॉइस सस्पेंशन है और इसमें एक्सटेंडेड बैटरी लाइफ, जो इसकी बैटरी लाइफ क्लेम है वो नियरली सिक्सटीन आवर्स की बैटरी लाइफ क्लेम आपको मिल जाता है। बाकी ये सारे फीचर्स आप यहाँ वीडियो को पॉज करके आप थोड़ा सा डिटेल में पढ़ सकते हैं। अगर मैं इनको सबको पढ़ के आपको सुनाऊंगा तो वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। बाकी एक लास्ट चीज़ यहाँ आपको providing experience through the proprietary tech Terra Spot audio wave और टू फ्लो के साथ इनका एक कोलेब्रेशन के साथ में इन्होंने ये न्यू टेक्नोलॉजी में काम किया है और proudly made in India product है, तो सपोर्ट तो बनता है। नाउ आपको यहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ ब्लो साइड पर एक सील है। जैसे ही आप इसको रिमूव करते हैं तो मीन्स सील आपकी वॉइड हो चुकी है। अगर आपको कभी अनबॉक्स या ऐसे विदाउट सील का प्रोडक्ट मिलता है तो आप उसे रिसीव या ओपन ना करें और रिटर्न कर सकते हैं। तो यहाँ आप क्लियरली आ चुका है। ये मैग्नेटिक केस है इसका, काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का केस है। नाउ सबसे पहले आ जाता है यहाँ पर कस्टमर नेम, जो कि मेरा रियल नेम है जितेंद्र सी थर्टी, और ये मेरे डिवाइस का सीरियल नंबर आपको यहीं देखने को मिल जाता है। ये आपको एक एटीएम कार्ड टाइप का मिलता है और इस पर आपके प्रोडक्ट की प्रॉपर डिटेल्स यहाँ आपको देखने को मिल जाती है विद वन ईयर वारंटी। तो हम इसे वापस यहीं स्टिक कर देते हैं। Now turn for new chapter in motorcycle communication. यहाँ आपको डिवाइस मिल जाता है आपका, आप डिवाइस को निकाल सकते हैं। वैसे हम इसको बाद में निकालेंगे प्रॉपर। फिर यहाँ आप जब इसे ओपन करते हैं तो कुछ इस तरीके के आपको अनबॉक्सिंग में पूरा प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं। यहाँ आपका मेन डिवाइस है, ये आपका हेडफोन सिस्टम है पूरा, एंड यहाँ आपको जो स्पीकर्स हैं वो उन पर राइट और लेफ्ट का इंडिकेशन दिया गया है ताकि आप जब इंस्टॉल करेंगे अपने हेलमेट में तो आपको किसी तरीके का कन्फ्यूजन नहीं मिले। अब एक बार देख लेते हैं डिवाइस कैसा है। तो नाउ दोस्तों आप ये डिवाइस देख सकते हो, डिवाइस का बिल्ड क्वालिटी, जैसा कि इसमें कार्बन टेक्सचर दिया गया है, कार्बन फाइबर टेक्सचर, तो डिवाइस काफ़ी गुड क्वालिटी और प्रीमियम फिनिश का लुक देता है। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा पुश करके बाहर की तरफ और आप इसका एंटीना ओपन हो जाता है। एंटीना के ऊपर ही ब्लू आर्मर की ब्रांडिंग है और वापस लॉक करना काफ़ी इजी है। इसके अलावा आप यहाँ देखेंगे इसके बॉटम साइड पर आपको यहाँ माइक्रो यूएसबी टाइप मिलता है, जो माइक्रो बी यूएसबी था। ये आपका ऑडियो स्पीकर जो है माइक यहीं से कनेक्ट होगा। और अब जब न्यू एडिशन का प्रोडक्ट है तो सबसे लेटेस्ट फीचर्स के साथ तो आएगा ही टाइप सी चार्जिंग। तो आपको कोई अलग डाटा केबल्स इसके लिए वैसे तो कैरी करने की ज़रूरत नहीं है और आपके टाइप सी स्मार्टफोन के चार्जर से ये चार्ज हो सकता है। साथ ही इन्होंने इसके बैक साइड पर आपका सीरियल नंबर और एक आपकी करंट रिक्वायरमेंट 5 वोल्ट 1.0 एम्पियर की इंफॉर्मेशन यहीं पर दे रखी है कि आप 1.0 एम्पियर वाले चार्जर के साथ इसे चार्ज कर सकते हैं। एंड अगेन यहाँ जो हमारा शेर वाला लोगो है, लाइन वाला, Made in India का लोगो। बाकी थोड़ा सा वेट वाइज अगर मैं कहूँ तो थोड़ा सा बल्कि फील देता है ये, बट you know अगर वेट है तो प्रोडक्ट स्ट्रॉन्ग है, तो आप यहाँ वेट से देख सकते हैं। और all over all waterproof design है। अब इसको साइड कर देते हैं और देखते हैं बॉक्स में और एक्स्ट्रा चीज़ें कैसी कैसी आपको मिल जाती हैं। तो यहाँ आपको स्पीकर मिल जाता है, स्पीकर को हम निकालेंगे।
कुछ इस तरीके का ये आपको फ्लेक्सिबल माइक के साथ मिलता है स्पीकर। और यहाँ पर इसके स्पीकर के डिज़ाइंस जो हैं, इसकी जो वायर फिनिशिंग है, वायर भी बहुत ही फ्लेक्सिबल और सॉफ्ट है, तो I guess ये भी बहुत अच्छा देने वाला है आपको क्वालिटी। और यहाँ स्पीकर्स आप देख सकते हैं, मैं जो अभी वीनेट और अदर इंटरकॉम्स यूज़ करता हूँ उनसे इसके स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी बेटर प्रीमियम फिनिश वाली है और साथ ही ये काफ़ी थिन डिज़ाइन है जो कि आपके कानों पर हेलमेट के अंदर नहीं लगने वाला। और ओवरऑल लास्ट में फ्लैट टाइप वायर डिज़ाइन आपको मिलता है, जिसकी वजह से आपको ये आप देख सकते हैं वायर जल्दी से क्रैक होना या वायर के अंदर जो स्ट्रेच होकर टूटने का डर होता है वो नहीं रहेगा। फ्लैट वायर इसीलिए थोड़ा स्ट्रॉन्ग फील देता है। और यहाँ आपको बीच में डिवाइस के इसकी वायर के बीच में ये मिल जाता है, जिसकी वजह से यहाँ से वायर्स का डिवीज़न जो है इसे डिवाइडर बोल सकते हैं आप। तो यहाँ से भी आप इसको सेपरेटली आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिया है। फिर यहाँ से आपकी तीनों वायर्स अलग हो जाती हैं और यहाँ से आप माइक को डिटैच भी कर सकते हैं। इन फ्यूचर I guess इसका माइक आपको शायद अलग से अवेलेबल मिल सकता है, तो आप यहाँ से इसका माइक सेपरेटली रिप्लेसेबल ऑप्शन शायद इन फ्यूचर आपको ये मिल सकता है। तो ये ओवरऑल ये प्रोडक्ट आपका देख चुके हैं। एक वन एक और चीज़ मैं जो हाईलाइट करना चाहूँगा, इस पर जो पीछे आप ये देख सकते हैं वेलक्रो जो लगा हुआ है, वेलक्रो इसमें प्रीमियम टाइप जनरेशन का लगा हुआ है, प्रीमियम टाइप वाला। एक होता है जो काफ़ी रफ लुक वाला वेलक्रो होता है जिसको छुटाने में ज़्यादा पावर भी लगानी पड़ती है, कभी-कभी इतना वो हार्ड पेस्ट हो जाता है कि आपका पीछे का टेप ही रिमूव हो जाता है हेलमेट के अंदर से। तो ये काफ़ी प्रीमियम वाला इन्होंने वेलक्रो दिया है, जिससे थोड़ा ईजी टू रिमूव है, मतलब ये आपके प्रोडक्ट को अच्छे से होल्ड रखेगा, बट उसके साथ ही आपका प्रोडक्ट को कभी आप रिमूव करना चाहेंगे हेलमेट में से तो वो ईजीली आप उसे टेक आउट कर सकते हैं। नाउ इसके नीचे हम और देखते हैं, इसके नीचे आपके सारे ज़रूरत के आइटम्स मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक एल की जो कि अंदर थोड़ी सी हिल गई थी, आपको यहाँ पर एक एल की मिल जाती है इसके इंस्टॉलेशन के हेल्प के लिए, वो आप यहाँ रख लेंगे। यहाँ पर आपको मिलता है ये स्टिकी माउंट है इसका, आप हेलमेट की सरफेस पर इसे थ्री एम की टेप इस पर ऑलरेडी लगी हुई है, तो आप इसे हेलमेट की सरफेस पर लॉक करके इसे पेस्ट करके लगा सकते हैं। अगर आप नीचे से थोड़ा ऊपर करके लगाना चाहते हैं ताकि वायर को प्रोटेक्शन एक्स्ट्रा मिले, तो ये वाला आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। नेक्स्ट ये वाला मेटल क्लिप के साथ आपको मिलता है। इसकी मेटल क्लिप आप देख सकते हैं कितनी थिक मेटल क्लिप है। तो ये आपका मेटल क्लिप वाला माउंट है। जैसा कि मेरा वीनेट वाला था उसमें मुझे मेटल क्लिप नहीं मिली थी स्टार्टिंग में, और उसकी वजह से मेरी मेटल क्लिप टूट, वो प्लास्टिक वाली क्लिप टूट गई थी। तो इन्होंने इस चीज़ का पहले से ही ध्यान रखा है और इनकी मेटल क्लिप भी काफ़ी हैवी है, तो थोड़ा सा आपका हेलमेट हैवी हो सकता है, बट आपकी फिनिशिंग बहुत अच्छी रहने वाली है।
और इसके बाद आपको ये यहाँ ये स्पेसर्स मिल जाते हैं और स्पेसर्स के आपके पास दो पेयर्स एक्स्ट्रा आ जाते हैं। मीन्स अगर आप अलग अलग Helmet में यूज़ करना चाहते हैं या आपकी जो कुशनिंग को आगे, आपके स्पीकर को आगे की तरफ थोड़ा पुश करना चाहते हैं तो आप ये दोनों कानों के लिए सेपरेट स्पीकर्स स्पेसर्स आपको मिल जाते हैं। तो आपके पास एक्स्ट्रा स्पेसर्स जो कि सबसे बाद में परचेज़ करना या अवेलेबिलिटी की प्रॉब्लम करती है, कई काफ़ी टाइम आप अगर इन्हें ढूंढना चाहते हैं। एंड वन लास्ट थिंग, एक बहुत ही प्रीमियम टाइप की टाइप सी यूएसबी केबल जिस पर आपको यहाँ ब्लू आर्मर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और ये नायलॉन कोटेड जो नेट टाइप की कोटेड वायर है, तो आप यहाँ देख सकते हैं। मैं इसको अच्छे से ब्रांड करके भी दिखा दूँ तो ब्रेकआउट होने का कोई चांस नहीं है, मीन्स आपकी केबल डैमेज नहीं होगी। इन्होंने यहाँ भी इसका ध्यान रखा है, तो केबल डैमेज होने का कोई चांस नहीं है। तो मीन्स मैं आपको अच्छे से करके दिखा रहा हूँ। तो एक छोटी मीन्स अगर मैं बताऊँ तो ऐसी केबल अगर आप मार्केट में लेने जाते हैं टाइप सी केबल तो 500 रुपीज़ से नीचे आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि छोटी वाली केबल्स जल्दी से मिलती भी नहीं है। तो इन्होंने अपने क्वालिटी के बारे में तो बहुत ही ध्यान रखा है। अब एक बार देख लेते हैं क्या इसके नीचे भी कुछ आइटम बचता है। तो नीचे इसके अलावा बॉक्स में कुछ नहीं है। एंड में वन लास्ट थिंग जो आपको यहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ पर एक क्यूआर कोड है, ये आपके प्रोडक्ट के रिगार्डिंग दिया गया है। मीन्स आपको इसकी जो यूज़र मैनुअल है, इसमें कोई फिजिकल यूज़र मैनुअल नहीं है, क्योंकि फिजिकल यूज़र मैनुअल्स कई बार खो जाते हैं। तो इन्होंने एक डिजिटल यूज़र मैनुअल दिया है। जस्ट आपको क्या करना है, इस कोड को स्कैन करना है और स्टार्ट इंस्टॉलेशन रिगार्डिंग आपकी जो गाइड्स गाइड है टोटल पेयरिंग और उसके रिगार्डिंग वो आपको डिजिटल यूज़र मैनुअल मिलेगी। आप इसकी अनबॉक्सिंग तो देख चुके हैं, सारे फीचर्स वगैरह भी मैंने आपको बता दिए हैं और डिटेल्ड फीचर आपको यहाँ पीछे को देखने को मिल जाएंगे। कुछ आपके लिए भी वर्क छोड़ा है, तो आप ये सारे फीचर्स देखकर आपको पता चल जाएगा इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं। बाकी मेन जो हाईलाइटिंग फीचर्स जो मैं बता देता हूँ अगेन क्लोजिंग से पहले कि इसमें आपको यूनिवर्सल इंटरकॉम मिलता है, ब्लूटूथ 5.1 मिलता है, इसमें कॉल की भी शेयरिंग है। आप ड्यूरिंग द कॉल अगर आपका किसी फ्रेंड का कॉल आता है तो आप उसे बाकी राइडर्स के साथ कॉल को कॉन्फ्रेंस में इंटरकॉम पर भी शेयर कर सकते हैं। साथ ही आप इसको म्यूजिक को शेयर कर सकते हैं। और एफएम के रिगार्डिंग इसमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो आई गेस इसमें एफएम मिसिंग है। और बाकी तो आपको सारे फीचर्स का पता चल ही चुका है। तो दोस्तों आई होप आपको ये अनबॉक्सिंग वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और SCRIBE जरूर कर दीजिए वीडियो को। बाकी जल्दी हम कल नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे, जिसमें मैं लेकर आने वाला हूँ आपको प्राइस लिस्ट का डिटेल्स, प्राइस लिस्ट जो कि आपको, अ, ब्रांड्स के बाइक्स के बारे में डिटेल्स चाहिए होंगी कि न्यू ईयर में क्या प्राइस में चेंजेस हुए हैं, तो वो डिटेल्स आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेंगी। बाकी आप अपना कंफर्टेबल टाइम, अ, नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आप किस टाइम पर वीडियो को देखना पसंद करते हैं, तो हम अपने वीडियो की टाइमिंग उसी हिसाब से शेड्यूलिंग करना प्रेफर करेंगे, जिससे कि वीडियो आते ही सबसे पहले आपको देखने को मिल जाए। सब चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिए 100 डेज 100 व्लॉग्स चैलेंज को। कल मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के साथ। Till then take care, bye bye and keep watching JSXTREME.